Hi, good morning to all. मैं doctor Nagendra Thalor, intervention cardiologist. आज डिस्कस करेंगे लिपिड प्रोफाइल के बारे में कि Lipid test क्या होता है, ये क्यों करवाना रहता है और करवाने से पहले अपने को क्या प्रिकॉशन रखनी रहती है। इसके बाद में जो इसका रिजल्ट है वो कैसे अपन इंटरप्रेट कर सकते हैं और यदि अपना लिपिड प्रोफाइल ज़्यादा आता है तो उसके लिए अपन क्या मैनेजमेंट कर सकते हैं, तो ये सब अपन इस वीडियो में जानेंगे। So what is lipid profile test? तो Lipid profile test क्या है? ये एक ब्लड टेस्ट है जिसमें अपन अपने ब्लड में जो फैट मॉलिक्यूल हैं जिनको अपन लिपिड बोलते हैं, उनकी अमाउंट अपन कैलकुलेट करते हैं कि कितनी मात्रा में अपने बॉडी में लिपिड है। ये क्यों ज़रूरी है? क्योंकि यदि इसका बहुत ज़्यादा लेवल हो जाएगा Cholesterol और triglyceride का, तो ये अपने जो ब्लड वेसल्स हैं और आर्टरी हैं उनमें जमा होने लग जाएंगे और वहाँ पे फिर उनको डैमेज कर देंगे और अपने जो कार्डियोवास्कुलर डिजीज की रिस्क है उसको बढ़ा देंगे। तो इसलिए ज़रूरी है कि अपने को अपना बेस लाइन लिपिड लेवल पता होना चाहिए। Lipid test में मेनली पांच कंपोनेंट होते हैं, जिसमें अपन बात करें तो एक सबसे पहले रहता है टोटल Cholesterol. तो टोटल Cholesterol में जो H D L, L D L, V L D L सारे मिलाकर इसमें आ जाते हैं। दूसरा कंपोनेंट रहता है L D L. L D L को अपन बैड Cholesterol भी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि जैसे ही इसकी मात्रा बढ़ने लगेगी ये अपनी ब्लड वेजल्स में बिल्डअप होने लग जाएगा, वहाँ पे जमा होने लग जाएगा और अपने ब्लड वेजल्स को नैरो करेगा, हार्ट डिजीज़ बढ़ाएगा, स्ट्रोक रिस्क बढ़ाएगा। तीसरा कंपोनेंट रहता है H D L. H D L को गुड Cholesterol बोलते हैं। क्यों? कि ये जो एल डी एल मॉलिक्यूल है उसको पेरीफेरी से लेके जाता है वापस लीवर में, तो वहाँ पे इसको बिल्डअप नहीं होने देता, कलेक्ट नहीं होने देता। चौथा कंपोनेंट आता है V L D L. V L D L means very low density lipoprotein. तो वी एल डी एल बहुत ही कम मात्रा में पाया जाता है और जब अपन fasting सैंपल करते हैं तो वी एल डी एल बहुत कम रहता है, लेकिन यदि अपन fasting नहीं है तो वी एल डी एल का लेवल ज़्यादा आएगा, क्योंकि ये डाइट खाने से रिलेटेड है। यदि अपन ने कुछ खाया हुआ है तो वी एल डी एल high आएगा। यदि अपन fasting है और फिर भी V L D L level high आ रहा है, इसका मतलब कुछ लिपिड मेटाबॉलिज्म में दिक्कत हो सकती है। नेक्स्ट है triglyceride. तो triglyceride है जो कि जो भी अपन खाना खाते हैं डायरेक्टली उसमें से triglyceride बनता है, और यदि इसका भी लेवल ज़्यादा होगा तो ये भी जो बिल्डअप होने लग जाएगा, Cholesterol प्लाक बनाएगा, कार्डियोवास्कुलर रिस्क को बढ़ा देगा। अब ये देखते हैं कि Lipid profile test करवाना क्यों ज़रूरी है। तो इसमें सबसे पहला कारण है कि अपन अपना बेस लाइन जो लिपिड लेवल है वो जान सकते हैं कि अपन normal range में है, लो रेंज में है या हाई रेंज में है, बॉर्डर लाइन हाई में है या वेरी हाई रेंज में है।
दूसरा ये कि यदि अपन पहले कभी टेस्ट करवाए अपना हाई है तो अपन उसको फॉलोअप कर सकते हैं, उसके लिए अपन Lipid profile test करवा सकते हैं। तीसरा ये कि अपन यदि मेडिसिन ले रहे हैं या कोई एक्सरसाइज या डाइट पे चल रहे हैं तो वो देख सकते हैं उससे अपने को कितना बेनिफिट हुआ है, उसको फॉलोअप करने के लिए करवा सकते हैं। और ये लिपिड प्रोफाइल कोई दूसरे डिजीज़ डायग्नोज करने में भी हेल्प कर देता है। जैसे अपने कोई लीवर की डिजीज़ है, पेनक्रियाटाइटिस है, तो उस टाइम पे यदि अपने टेस्ट करवाते हैं तो वो बढ़ा हुआ आता है तो ये इंडिकेट करता है मतलब उनमें कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, तो इसलिए अपने को ये करवा सकते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि ये किन किन को करवाना है। तो Lipid profile test है, ये एक तरह का स्क्रीनिंग टेस्ट है और जो मॉनिटर भी कर रहा है लिपिड लेवल को, तो ये जो भी लोग हाई रिस्क वाले रहते हैं उन सबको तो करवाना ही करवाना है। तो उसमें जैसे ओबीज पेशेंट है या जिनका डायबिटीज़ है, जिनको जिनका बीपी है, जो क्रॉनिक स्मोकर हैं, एल्कोहलिक है, और जिनके जो फैमिली हिस्ट्री है जैसे हार्ट अटैक की है या कोई फैमिली डेथ की हिस्ट्री है, जैसे मेल में पचपन साल से पहले या फीमेल में पैंसठ साल से पहले है, और जो पर्सन है जिनकी जैसे मेल हैं उनकी उम्र पैंतालीस साल से ऊपर है, फीमेल है जिनकी उम्र पचास साल से ज़्यादा है, उन सबको ये टेस्ट करवाना है। तो चिल्ड्रेन में भी ये टेस्ट करवा सकते हैं। चिल्ड्रेन में भी हाई Cholesterol रहता है और जिसके मेनली तीन कारण रहते हैं, हेरिडिटी, डाइट और ओबेसिटी। और जिनकी भी एज बीस साल हो जाती है, यानी बीस साल के बाद में Cholesterol का पीक चालू होता है, तो उस टाइम पे अपन एक बार अपना बेसलाइन Cholesterol करवा सकते हैं और उसके बाद में हर चार से छः साल के गैप के बाद में अपन एक बार चेक कर सकते हैं। तो Lipid test करवाने के लिए क्या प्रिपरेशन करना रहता है, तो इसके लिए क्या अपने को रात भर fasting रहना रहता है, मतलब अपने को कुछ खाना नहीं है, पीना नहीं है, या पानी अपन पी सकते हैं। और सुबह अपन अपना सैंपल देते हैं, सिंपल ब्लड टेस्ट है ये, सिंपल प्रिक करके अपनी वेन से ब्लड लिया जाता है और फिर उसको एनालिसिस के लिए भेज देते हैं और अपने को सेम डे उसकी रिपोर्ट भी मिल जाती है। और जो टेस्ट का कॉस्ट भी अराउंड चार सौ से छः सौ रुपये में लगभग हर लैब में ये हो जाता है। नाउ क्वेश्चन ये है कि ये टेस्ट अपने को fasting में क्यों करवाना है, तो इसके दो कारण हैं। पहला, क्योंकि अपन जब भी यदि कोई डाइट लेंगे, यदि टेस्ट पहले हाई फैटी डाइट, अल्कोहल या कोई भी अपने मेडिसिन लेते हैं तो अपने जो वैल्यू है वो करेक्ट नहीं आएगी। दूसरा ये जो एल डी एल cholesterol है बहुत इंपॉर्टेंट है, बैड Cholesterol है, उसमें बहुत वेरिएशन आएगा यदि अपन fasting में नहीं करवाते हैं। जबकि टोटल Cholesterol और एच डी एल है वो अपन fasting में या नॉन fasting कंडीशन में भी करवा सकते हैं, उनमें ज़्यादा वेरिएशन नहीं आता है, ज़्यादा सिग्निफिकेंट चेंज नहीं आता। अब रिपोर्ट मिलने के बाद में कैसे उस रिपोर्ट को देख के समझें कि Cholesterol या जो लिपिड प्रोफाइल लेवल है वो अपना नॉर्मल है या ज़्यादा है, तो अपन कौन सी रिस्क में आते हैं, तो वो अपन जानते हैं इस एक रिपोर्ट के माध्यम से।
तो इस रिपोर्ट में अपन देख सकते हैं जो भी कोई भी लिपिड की रिपोर्ट होती है उसमें आ, सबसे पहले उसमें एक साइड में जो लिपिड पैरामीटर रहते हैं वो दिए रहते हैं, जैसे total cholesterol, L D L, H D L वगैरह। दूसरा उसकी जो वैल्यू, जो पेशेंट की जो वैल्यू आती है वो लिखी हुई रहती है, उस उस यूनिट लिखा रहता है। तीसरा पॉइंट जो मिलीग्राम पर डेसीलीटर में होती है, यानी एक डेसीलीटर में इतना मिलीग्राम Cholesterol या जो लिपिड है, है। और उसके आगे रेफरेंस वैल्यू रहती है। रेफरेंस वैल्यू मीन्स इसमें बताया जाता है कि इतने से नीचे है तो अपना नॉर्मल है और इतने ऊपर जाता है तो अपन हाई रिस्क में आ जाते हैं। इस रिपोर्ट में जैसे अपन देखते हैं टोटल Cholesterol, तो टोटल Cholesterol इसमें है 184.6, 184.6 इसका Cholesterol ये ठीक है। अब अपन इसको कंपेयर करते हैं तो यदि 200 से नीचे है तो normal range में ही है, और यदि 200 से लेके दो सौ उनचालीस तक है तो वो बॉर्डर लाइन हाई रेंज में आता है, और यदि 200 के 240 से ज़्यादा हो गया तो हाई रेंज में आ जाएगा। दूसरा पैरामीटर इसमें एच डी एल है, तो एच डी एल इसका 39.8 है। तो अब अपन नीचे कंपेयर करते हैं तो जैसे इसमें बताया फीमेल में, फीमेल में मोर देन 50 नॉर्मल माना है और जो मेल है उसमें मोर देन 40 कम से कम होना ही चाहिए। यूजुअली यदि एच डी एल 60 या 60 से ऊपर है तो अच्छा ही मानते हैं क्योंकि ये गुड Cholesterol है। नेक्स्ट पैरामीटर है एल डी एल, तो इस रिपोर्ट में अपन देखते हैं तो इसका एल डी एल है 123.3। तो अब इसमें कंपेयर करते हैं तो जो ऑप्टिमल अपना चाहिए वो लेस देन 100 होना चाहिए, और जो अबोव ऑप्टिमल है 100 से लेके 129 हो गया, और इसके अलावा जो बॉर्डर लाइन हाई आ जाएगा 130 से 159 तक, और हाई आ जाएगा 160 से लेके 189 तक, और यदि 190 है, मोर देन 190 है तो वेरी हाई रिस्क में आ जाएगा। नेक्स्ट पैरामीटर है triglyceride. तो इस रिपोर्ट में जो triglyceride 206.9 है तो लेस देन 150 है अपन नॉर्मल मानते हैं। यदि अपना 150 से लेके 199 तक है तो उसको अपन बॉर्डर लाइन हाई मानेंगे, और यदि 200 से लेके 499 है तो उसको अपन हाई मानेंगे, और यदि मोर देन 500 है तो वेरी हाई मानेंगे। नेक्स्ट पैरामीटर है non H D L cholesterol. Non H D L cholesterol यानी कि जो टोटल Cholesterol है उसमें से अपन ने एच डी एल को माइनस कर दिया तो जो बचा हुआ है वो है नॉन एच डी एल cholesterol. तो इस पेशेंट का जो टोटल Cholesterol है उसमें से अपन ने एच डी एल को हटा दिया तो अब इस पेशेंट का आया 144 के लगभग इसका जो नॉन एच डी एल cholesterol आया। जो नॉन एच डी एल है ऑप्टिमल रेंज में है वो लेस देन 130 होता है, और जो अबोव ऑप्टिमल है वो हो गया अपना 130 से 159, और फिर जो बॉर्डर लाइन हाई रेंज में आ जाएगा यदि अपना है 160 से 189 और 190 से टू नाइनटीन है तो वो हाई रिस्क में आ गया, और मोर देन टू ट्वेंटी है तो वेरी हाई रिस्क में आ जाएगा। तो नेक्स्ट पैरामीटर अपना है cholesterol upon H D L ratio. जैसे कि इस रिपोर्ट में अपन देख सकते हैं अपना फोर पॉइंट सिक्स रेशियो है। तो इसको आप जैसे नीचे कंपेयर करेंगे तो इसमें अपन देख सकते हैं कि जो लो रिस्क में है यदि अपना थ्री पॉइंट थ्री से फोर पॉइंट फोर तक हो तो, और उसके बाद में अपना एवरेज रिस्क में आ जाता है यदि फोर पॉइंट फाइव से सेवन पॉइंट वन है तो, और फिर इंटरमीडिएट रिस्क में आ जाएगा सेवन पॉइंट टू से लेके इलेवन तक, और फिर हाई रिस्क में आ जाएगा यदि अपना जो मोर देन इलेवन है तो। तो इस रिपोर्ट में अपन जैसे कंपेयर करें तो इसमें जो टोटल Cholesterol है वो एक normal range में आ रहा है, बाकी सब थोड़े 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 जो normal range से ऊपर ही है और एच डी एल थोड़ा सा कम आ रहा है। तो इस तरह अपन ये रिपोर्ट देख के और उसको रेफरेंस रेंज से कंपेयर करके अपन अपना रिजल्ट खुद पता लगा सकते हैं कि अपना Cholesterol नॉर्मल है या ज़्यादा है या क्या है। अब यदि अपना जैसे लिपिड प्रोफाइल एबनॉर्मल भी आ जाता है तो उसमें पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हो सकता हो कि अपन ने प्रॉपर fasting नहीं करा हो, या फिर अपन कुछ मेडिकेशन ले रहे हो, या कुछ ह्यूमन एरर हो गया हो, या कुछ वैरायटी ऑफ अदर फैक्टर्स भी रहते हैं, तो कुछ कुल मिला के उसमें गड़बड़ हो सकती है। तो फिर अपन रिपीट करवाते हैं। यदि रिपीट करवाए फिर भी ज़्यादा आ रहा है तो अब अपने को risk assessment करना ज़रूरी हो जाता है और उसके लिए अपन कुछ अदर टेस्ट भी करवाते हैं। तो उसमें जैसे डायबिटीज़ डायग्नोस करने के लिए अपन ब्लड शुगर और हीमोग्लोबिन ए वन सी करवा सकते हैं, और बीपी मेजरमेंट अपना करना है, बीपी तो नहीं है, या फिर अपने को थायराइड की दिक्कत हाइपोथायरॉयडिज्म तो नहीं है, उसके लिए टी एस एच टेस्ट अपन को करवाना है। इसके अलावा अपने को कोई शरीर में इन्फ्लामेशन तो नहीं चल रहा, उसके लिए सी आर पी टेस्ट एक करवाना है, और अपनी जो क्लोटिंग टेंडेंसी ज़्यादा तो नहीं है, उसके लिए अपन हीमोसिस्टिन या लाइपोप्रोटीन टेस्ट भी करवा सकते हैं। तो इस तरह अपने को ये सारे टेस्ट करवाने हैं, और यदि इनमें जो भी एबनॉर्मलिटी रहती है या जो नॉर्मल आते हैं उस हिसाब से फिर आपको मैनेजमेंट करना पड़ता है। अब इस जो एबनॉर्मल लिपिड है उसको मैनेज करने के लिए सबसे बढ़िया है अपने को डाइटरी मैनेजमेंट करना है। तो डाइट में एकदम से मीठा और जो फैटी चीज़ है उनको अवॉइड करना है, और प्रोटीन, सलाद, फ्रूट्स, वेजिटेबल्स वो ज़्यादा लेना है। दूसरा अपने को एक्सरसाइज, एक्सरसाइज डेली एक घंटा, मिनिमम एक घंटा अपने को करना ही करना है। किसी भी तरह की एक्सरसाइज, रनिंग हो या वॉकिंग हो, वॉकिंग में ऐसे नहीं आराम से नहीं चलना है, ब्रिस्क वॉकिंग करना है। और अपने ये सब करने के बाद में अपन छः से आठ हफ्ते बाद में अपना रिपीट करवा के देख सकते हैं। यदि रिपीट टेस्ट अपना नॉर्मल आ जाता है तो अपन कंटिन्यू इसको फॉलो करते रहेंगे अपनी डाइट और एक्सरसाइज और लाइफ स्टाइल मैनेजमेंट को। यदि फिर भी अपना लेवल ज़्यादा आता है तो अपन लो डोज में कुछ ड्रग्स या मेडिसिन चालू कर सकते हैं जिनसे अपना Cholesterol कंट्रोल हो जाए।
लास्ट में ये डिस्कस करेंगे अब कि Cholesterol अच्छा है या बुरा है। तो Cholesterol नहीं तो अच्छा है और नहीं बुरा है। क्यों? क्योंकि ये अच्छा इसलिए नहीं है क्योंकि जैसे ही इसका लेवल बढ़ेगा ये फिर आर्टरी में जमा होने लग जाएगा और अपने को बहुत सारी दिक्कतें करेगा। और बुरा इसलिए नहीं है क्योंकि Cholesterol अपने को बहुत सारी चीज़ों के लिए बॉडी में चाहिए रहता है। जैसे बॉडी में जो भी हार्मोन्स है, ईस्ट्रोजन, प्रोजेस्ट्रॉन और एंड्रो एंड्रोजन, टेस्टोस्टेरोन, इसको बनाने के लिए अपने को Cholesterol चाहिए ही चाहिए। दूसरा जो सेल मेम्ब्रेन है, टिश्यू स्ट्रक्चर है, बहुत सारे ऐसे हैं जिनके फॉर्मेशन के लिए अपने को Cholesterol चाहिए। तीसरा ये है जो बाइल प्रोडक्शन है उसके लिए भी Cholesterol चाहिए, और जो बाइल है वो अपना जो डाइजेशन और एब्जॉर्प्शन में बहुत हेल्प करता है। तो इन चीज़ों के लिए Cholesterol चाहिए। इसलिए अपन ये है कि Cholesterol नहीं ही अच्छा है और नहीं बुरा है, मतलब ये अपना लिमिटेड अमाउंट में रहना चाहिए, तो इसे कोई दिक्कत नहीं है। सो लास्ट में ये कंक्लूजन है कि जो एल डी एल अपना है वो यदि सत्तर से सौ के बीच में रहता है तो उसको अपन आइडियल मानते हैं। और जो लिपिड रिपोर्ट है उसमें जो नॉन एच डी एल cholesterol की जो फाइंडिंग्स हैं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यदि वो ज़्यादा बढ़ा हुआ है तो ज़्यादा रिस्की रहेगा। उसके बाद में सेकंड नंबर पे जो total cholesterol divide by H D L जो उनका रेशियो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वो ये चीज़ें अपने को ज़रूर देखनी है कि ये कितना है, क्योंकि ये यदि ज़्यादा है तो फिर वो अपने लिए रिस्की रहते हैं। तो इस वीडियो को देख के आप अपना Cholesterol जब भी आपको लगे आप ज़रूर करवाएं और अपना रिपोर्ट आप खुद समझ सकते हैं और दूसरे लोगों को भी इसके बारे में जानकारी दें। धन्यवाद।